हे एवरीवन, मैं हूं प्रिंस desi programmer से और स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में, जहां पर हम बात करते हैं कि हम कैसे flutter एंड PHP को यूज़ करके एक full stack project बना सकते हैं, जहां पर हम बनाने वाले एक Notes app. तो पहले हमने PHP को यूज़ किया है ये API code करने में, जहां पर आप ऐसे डेटा को ग्रैब कर सकते हैं अपने PHP API से। और उस बाद हमने हमने यूज़ किया अपने flutter क्लाइंट को उस API से कनेक्ट करने के लिए, और हम यहाँ पर उस काम कर सकते हैं। जैसे आपको दिखा, मैं प्लस पे क्लिक करूँ तो हम यहाँ पर एक नोट को क्रिएट कर सकते हैं। So for example a new note, add note पे मैं क्लिक करूंगा और ये एक नोट को यहाँ पे क्रिएट कर देगा। इस पर अगर मैं एक बार क्लिक करूँ तो जो भी लंबा सा नोट है वो हमें यहाँ पे स्क्रॉलेबल डायलॉग के थ्रू दिख जाएगा। अगर मैं यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करूँ सो हम इस नोट को एडिट कर भी सकते हैं। For example a new note that I just updated. अगर मैं वापस से ऐड नोट पे क्लिक करूँ, अब आप देख सकते हैं कि अपडेट हो जाएगा। अगर मैं डिलीट पे क्लिक करती हूँ डिलीट हो जाएगा, और साथ में हम यहाँ पे सारे नोट्स को फेच तो कर ही रहे हैं। तो ये सब कुछ हम बनाने वाले एक सिंगल वीडियो में, जहाँ पर हम बात करने वाले हैं PHP के बारे में, PHP को यूज करके हम कैसे एक सिंपल API code कर सकते हैं, और हम बात करने वाले हैं flutter के बारे में, कैसे हम flutter में अगेन dio plugin को यूज करके इन रिक्वेस्ट को मेक कर सकते हैं और कैसे UI को बिल्ड कर सकते हैं रिस्पॉन्स के अकॉर्डिंग। अगर मैं यहाँ पे अपने API की बात करूँ तो मेरे API का प्रोसेस काफ़ी सिंपल होने वाला है। हम स्विच करने वाले हैं रिक्वेस्ट के मेथड को, यानी कि हम ये चेक करने वाले हैं कि हमें यहाँ पे जो मेथड मिल रहा है वो गेट है या फिर पोस्ट है या फिर पुट है या फिर डिलीट है। And again as simple as it is, get पे हम सारे नोट्स को सेंड कर देंगे। ओके, पोस्ट पे हम क्रिएट करेंगे एक नोट को, पुट पे हम अपडेट करेंगे एक नोट को, और डिलीट पे हम डिलीट करेंगे एक नोट को। ये है मेरा API का सिंपल सा डिज़ाइन। सो, अब इसके बाद हम सबसे पहले अपना कोड स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए मुझे सबसे पहले यहाँ पे कुछ हेडर्स डालने हैं। हेडर्स में मैं यहाँ पे जल्दी से डाल देता हूँ। मुझे यहाँ पे तीन हेडर्स चाहिए। एक हो गया मेरा एक्सेस कंट्रोल अलाउ ओरिजिन, जो कि बेसिकली कॉर्स हेडर है, जो कि अलाउ करेगा किसी भी ओरिजिन को यहाँ पे रिक्वेस्ट करने के लिए। दूसरा हेडर ये बताता है कि मेरा जो कंटेंट का टाइप है वो एप्लीकेशन स्लैश जेसन है, यानी कि हम जेसन डेटा यहाँ से सेंड कर रहे हैं। और तीसरा हेडर ये बताता है कि हम एक्सेप्ट भी कर रहे हैं केवल JSON data, so accept application slash JSON. इसके बाद मेरे पास एक वेरिएबल है डॉलर मेथड, और ये बेसिकली जो मेरा मेथड वेरिएबल है ये स्टोर करेगा कि कौन सा रिक्वेस्ट मेथड से अभी रिक्वेस्ट आया है। सो डॉलर अंडरस्कोर सर्वर, और यहाँ पर हम ग्रैब कर रहे हैं रिक्वेस्ट अंडरस्कोर मेथड। सो ये मुझे ये बताता है कि कौन सा रिक्वेस्ट का मेथड है। हम चाहे तो इसे एक बार चेक भी कर सकते हैं, प्रोसेस काफ़ी सिंपल है। मुझे यहाँ पे यूज़ करना होगा, लेट्स से हम एको करते हैं। मैं एक्चुअली कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, और यहाँ पर हम एको कर रहे हैं डॉलर मेथड को। इसे हम सेव करते हैं, वापस चलते हैं इंसोम्निया पे। अगर मैं सेंड करूँ, आपको बताया जा रहा है कि अभी ये गेट रिक्वेस्ट था। अगर मैं गेट से यहाँ पे पोस्ट कर दूँ तो आपको बताया जाएगा कि एक पोस्ट रिक्वेस्ट है। अगर मैं यहाँ पे पुट कर दूँ तो बताया जाएगा पुट रिक्वेस्ट है। अगर मैं यहाँ पे डिलीट करूँ तो बताया जाएगा कि एक डिलीट रिक्वेस्ट है। हमें इस चीज़ को यहाँ पे चेक करना था जो कि मेरे मेथड वेरिएबल में आ चुका है। इसके बाद जैसे मैंने यहाँ बताया था, हमें यहाँ पे स्विच करना है, किसी स्विच करना है बेसिकली कौन कौन से रिक्वेस्ट उसके लिए। सो मैं यूज़ कर रहा हूँ अपना स्विच स्टेटमेंट, जहाँ पर डॉलर वेरिएबल जो कि हमारा मेथड, अलग अलग वैल्यूज़ पे हमें स्विच करना है। फिलहाल मैं गेट वैल्यू यूज़ करता हूँ और यहाँ पर मेरा कोड होगा और फिर हम ब्रेक करेंगे ऑब्वियसली। अब ऐसे ही मुझे तीन और चाहिए, तो गेट के अलावा मेरे पास हो जाएगा पोस्ट, इसके अलावा मेरे पास हो जाएगा put, and last but not the least मेरे पास ऐसे ही होगा एक और केस जो कि होगा डिलीट। सो ये चार तरीके से मेरे पास रिक्वेस्ट आ सकते हैं और मुझे उसके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स करना है। और डिफ़ॉल्ट में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सिंपली बता दे रहा हूँ कि कोई तो एरर है, आप यहाँ पर इस तरीके से रिस्पॉन्स नहीं कर सकते। तो ये हो गया आपको स्टेटस फॉल्स, मैसेज हो जाएगा अनएक्सपेक्टेड रिक्वेस्ट। सो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक डेटा को इंसर्ट करते हैं, राइट। सो आईडी ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाएगी। मैं नोट डालता हूँ जो कि ये रहेगा basically inserted by P H P my admin, okay. यहाँ पर मैं इंसर्ट करता हूँ केवल वन रो, ओके, और यहाँ पर हम इसे इंसर्ट करते हैं, लेट्स गो। ओके, अब मैं अगर ब्राउज पे आऊँ, सो मुझे यहाँ पर मुझे अब यहाँ पर एक सिंगल सा नोट दिख रहा है जो कि inserted by P H P my admin, date time और आईडी ऑटोमेटिकली इंसर्ट हो गई है। वापस चलते हैं हम यहाँ पे गेट पे। मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पे फेच करने हैं सारे नोट्स और मुझे यहाँ पे भेज देना है। अब ये पूरी तरह से हमारे एपीआई के डिज़ाइन पर डिपेंड करता है कि हम किस तरीके से भेजना चाहते हैं। कई बार आ, लोग पूरा डेटा भेज देते हैं बिना ये देखे हुए कि ज़ीरो है या फिर वन है एंड ऑल। मैं यहाँ पे सिंपली सबसे पहले गेट में मैं यहाँ पे ग्रैब करूँगा सारे नोट्स को। सो यहाँ पर मुझे एक तो मुझे चाहिए D D B dot P H P. So let's do require. Actually हमें सारे ऑपरेशंस के लिए D B dot P H P चाहिए, राइट। सो मैं यहाँ पे ही D B dot P H P use कर लेता हूँ। एंड I know कि ये उतना ज़्यादा सेफ नहीं माना जाएगा, बट अगेन हम इस कोड को प्रोडक्शन में नहीं पुश कर रहे हैं। सो ये हो गया मेरा D B dot P H P and save. जब भी मेरे पास गेट रिक्वेस्ट आएगा, मेरे पास एक डॉलर एस क्यू एल जो कि मेरा एस क्यू एल टाइप का वेरिएबल है, यहाँ पर हम बोल रहे हैं सेलेक्ट स्टार फ्रॉम और जो मेरा डेटा टेबल का नेम है वह है नोट्स। इसके बाद मेरा डॉलर रिजल्ट जो कि आएगा my S Q L I underscore query, और यहाँ पर हम क्वेरी कर रहे हैं तो मुझे dollar C U N N variable चाहिए जो कि D B dot P H P से मुझे मिल जाएगा, और डॉलर एस क्यू एल वेरिएबल जो कि मेरा एस क्यू एल क्वेरी है। और यहाँ पे um, यहाँ पे मुझे रिजल्ट मिलेगा। सो, पहले हम ये चेक करते हैं कि यहाँ पर जो नंबर ऑफ रोज़ है ये ज़ीरो से ज़्यादा है तो हम टास्क भेजेंगे, और अगर ज़ीरो से कम यानी बेसिकली ज़ीरो है तो हम ये बोलेंगे कि कोई भी टास्क हमें यहाँ पे नहीं मिला है।
सो यप, एरर वगैरह के हम बहुत ज़्यादा यहाँ पे नहीं सोचते क्योंकि हमने सक्सेसफुली कनेक्ट किया हुआ है और अगर मेरा क्वेरी यहाँ पे सही हो तो ऐसे कोई एरर नहीं आएंगे। सो मैं यहाँ पे ये बोल रहा हूँ if my S Q L I underscore num underscore rows और ये आएंगे डॉलर रिजल्ट, अगर ये ग्रेटर देन ज़ीरो है यानी कि टास्क है, एल्स यानी कि हमारे पास यहाँ पे कोई भी टास्क यहाँ पे नहीं है। सो, जैसे हम यहाँ पे ये भेज रहे हैं, मैं इसे वापस यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ, इसे मैं comment करके रखता हूँ क्योंकि कई बार इससे कारण लोगों को इशू होती है। और एल्स में मैं सिंपली यहाँ पे ये पेस्ट कर देता हूँ कि रिस्पॉन्स होगा वो एक एरर होगा। स्टेटस पर हम यहाँ पे भेज देते हैं सबसे पहले तो फॉल्स। दूसरा जो मेरे यहाँ पे डेटा है वो हो गया मैसेज, तो मेरा जो मैसेज है वो ये होगा कि no task found. Okay, normally PHP design में लोग ऐसा करते हैं, ऑल्दो जब हम नोड जेएस के थ्रू डिज़ाइन करते हैं ऐसा नहीं करते, बट मैंने बहुत बार देखा लोग एक स्टेटस, मैसेज और फिर डेटा, तीन चीज़ें भेजते हैं। डिपेंड करता है, अगर मैं यहाँ पे एक मैसेज भेज रहा हूँ तो मैं क्लाइंट से डायरेक्टली इस मैसेज को शो कर सकता हूँ, वरना मुझे क्लाइंट में पार्स करना पड़ेगा किस टाइप का रिस्पॉन्स है, फिर मुझे खुद से वहाँ पे मैसेज शो करना पड़ेगा। सिंस सब कुछ मैं खुद कर रहा हूँ, मैं ऐसे ही कर लेता हूँ। अब यहाँ पे अगर मेरे पास नंबर ऑफ रोज़ हैं तो मुझे बेसिकली इटरेट करना है और फिर मुझे एक अरे बना लेना है इन सारे रिजल्ट्स का। सो, यहाँ पे सबसे पहले मैं एक डॉलर टास्क यूज़ करता हूँ। डॉलर टास्क ये एक अरे है जो कि फ़िलहाल एम्प्टी है। अब मैं यहाँ बोल रहा हूँ कि अगर number of rows greater than zero है, so while dollar row is equal to my S Q L I, जैसा कि हम नॉर्मली करते आते हैं fetch associate. So fetch, actually हम फेच ऑल भी यूज़ कर सकते हैं, बट यार ओके फेच एसोसिएट जो कि आएगा डॉलर रिजल्ट से, और ये हो गया मेरा अरे अंडरस्कोर पुश टास्क में इस पर्टिकुलर रो को। और ऐसा होने के बाद जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो मैं बेसिकली सेम चीज़ को यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। फ़र्क बस ये है कि यहाँ पर जो मेरा मैसेज हो जाएगा वो मैं चेंज कर देता हूँ, लेट्स से कुछ भी फेच्ड सक्सेसफुली, और यहाँ पर मेरे पास एक और पैरामीटर होगा डेटा, और जो मेरा डेटा है वो होगा डॉलर टास्क्स, राइट। इसे हम सेव करते हैं, वापस चलते हैं इंसोम्निया में, और अब मैं यहाँ पे गेट रिक्वेस्ट करूँ, आपको बताया जा रहा है स्टेटस ट्रू और एक मुझे मिल रहा है status false with fetched successfully. Basically मुझे इसे पहले यहाँ पे ट्रू करना है, और um, ये अभी भी I don't know why execute हो रहा है। एक्चुअली D B dot P H P का ये पार्ट एग्जीक्यूट हो रहा है एल्स, तो इसे हम यहाँ से हटा देते हैं। अब सेव करेंगे और सेंड करेंगे तो हमें एक ही यहाँ पे रिस्पॉन्स मिल रहा है जहाँ पर स्टेटस ट्रू है, मैसेज है फेच्ड सक्सेसफुली, और डेटा में हमारा वो नोट्स है जो कि हमने इंसर्ट किया हुआ है। सो ये हो गया।
एक सिंपल सा गेट रिक्वेस्ट। इसके अलावा अब यहाँ पर आता है मेरा पोस्ट रिक्वेस्ट, जहाँ पर मुझे क्या करना है, मुझे करना है क्रिएट अ नोट। तो क्रिएट करने के लिए सबसे पहले मुझे यहाँ पर जो भी डेटा भेजा जा रहा है एज ए जेसन, मुझे पहले वो ग्रैब करना होगा। चेक करना पड़ेगा कि वो डेटा नल है या नहीं। अगर नल होगा तो हम बोलेंगे कि आपने एरर किया है, मुझे मैं नल एक्सेप्ट नहीं कर सकता हूँ। और उसके अलावा अगर नल नहीं होगा तो हम क्या करेंगे कि उसे इंसर्ट कर देंगे। सबसे पहले अगर मैं डेटा ग्रैब करना चाहता हूँ एज जो कि जेसन में भेजा गया है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं dollar data is equal to, मैं यहाँ पे जेसन डी कोड यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मुझे इस डेटा को डी कोड भी करना है, वो जेसन में आ रहा है। और ये मुझे मेरे पास मिलेगा फाइल अंडरस्कोर गेट कॉन्टेंट्स, और जो मेरे कॉन्टेंट्स है वो होंगे P H P colon slash slash input. यहाँ से मुझे मेरा डेटा मिल जाएगा जो कि भेजा जा रहा है। फिर भी मैं आपको दिखाने के लिए इसे यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं। तो जो भी हमें डेटा मिल रहा है ओके, वो मैं यहाँ पे भेज देता हूँ। एरर कोड वगैरह छोड़ते हैं, मैं यहाँ पे डेटा में सेंड कर देता हूँ डॉलर डेटा। इसे हम सेव करते हैं, वापस चलते हैं इंसोम्निया में। यहाँ पर एक और मैं रिक्वेस्ट क्रिएट करता हूँ, ये हो गया क्रिएट नोट, जहाँ पर मैं इसे पेस्ट करता हूँ। मेथड हम चेंज करते हैं पोस्ट, और बॉडी जो होगा मैं यहाँ पे जेसन होगा, राइट। सो मेरा एक जेसन बॉडी अगर मैं यहाँ पे सेंड करूँ तो मुझे यहाँ पे मिल रहा है डेटा में note I am a note. तो जो मैं यहाँ पे सेंड कर रहा हूँ मुझे वहाँ पे वही मिल जाएगा। अगर मैं कुछ भी सेंड ना करूँ तो मुझे यहाँ पे डेटा मिल रहा है नल। अब मुझे यहाँ पे यही चेक करना है कि अगर डेटा नल हो तो हम यहाँ पर एक एरर भेज देंगे। तो हम यूज़ करते हैं इफ इज़ अंडरस्कोर नल, और जो वैल्यू वेरिएबल हम चेक करना चाहते हैं वो है डेटा। सो अगर ये नल हो तो हम यहाँ पे एरर कोड भेजते हैं, और अगर ये नल नहीं हो तो हम यहाँ पे कुछ और बेसिक अपना काम करेंगे। मैं अगेन इस चीज़ को यहाँ से कॉप कट कर लेता हूँ सिंपली। यहाँ पर हम पेस्ट करते हैं। स्टेटस मेरा फॉल्स है, मैसेज रहेगा नो डेटा फाउंड, और हम बोल सकते हैं बेसिकली एम्प्टी फील्ड्स, ये ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ पे मुझे डेटा पैरामीटर की ज़रूरत नहीं है, मैं इसे सेंड कर दे रहा हूँ। एल्स यानी कि हमारे पास डेटा है तो हम यहाँ पे नोट क्रिएट करेंगे, जिसके लिए सबसे पहले मुझे चाहिए डॉलर एस क्यू एल, जो कि होगा इंसर्ट इनटू नोट्स। जो चीज़ हम इंसर्ट करना चाहते हैं वो होगा नोट, और जो भी मेरी यहाँ पे वैल्यूज़ होंगी वो होंगी क्वेश्चन मार्क, क्योंकि हम यहाँ पे प्लेस्ड पैरामीटर यूज़ करना चाहते हैं। सो, उससे पहले हमें स्टेटमेंट को प्रिपेयर करना होगा। So if dollar okay actually हम स्टेटमेंट प्रिपेयर करते हैं तो S T M T dollar statement is equal to my S Q L I underscore prepare, और यहाँ पर मुझे चाहिए dollar connection and dollar S Q L सो, अगर ये सक्सेसफुली प्रिपेयर हो जाता है, मेरे पास स्टेटमेंट है, सो हमें यूज़ करना होगा MySQLi underscore S T M T statement underscore bind parameters, और जो पैरामीटर मुझे बाइंड करने तो ये डॉलर स्टेटमेंट में मुझे बाइंड करना है एक पैरामीटर, और वो पैरामीटर है डेटा में, डेटा की केवल एक वैल्यू मुझे बाइंड करनी है जो कि नोट। तो मैं यहाँ पे ऐसा इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि हो सकता है कि लोग कोई डेटा में ज़्यादा वैल्यू भी भेज सके। फिर फर्दर आपको अगर कभी रेफ़र करना तो आप यहाँ पे रेफ़र कर सकते हैं। इसके बाद मुझे एग्जीक्यूट करना होगा, so MySQLi underscore statement underscore execute, और एग्जीक्यूट करेंगे हम इस डॉलर स्टेटमेंट को। और इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, हम एक रिस्पॉन्स भेज सकते हैं ओके का। सो, अब यहाँ पर कई बार लोगों को यहाँ पे मन करता है कि हम, हम, हम रिस्पॉन्स कोड भी चेंज करें। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जैसा अगर ये बैड रिक्वेस्ट है तो मैं डाल सकता हूँ एक हेडर, और यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ कि H T T P slash one point one, और जो मेरे यहाँ पर रिस्पॉन्स कोड है 400, यानी कि बैड रिक्वेस्ट, ये मैं यहाँ पे भेज रहा हूँ। अब यहाँ पे क्या होगा, um, अगर मैं इसे सेव करूँ, वापस चलते हैं, यहाँ पर अगर मैं सेंड करूँ तब मुझे यहाँ पर 400 बैड रिक्वेस्ट का एरर कोड मिल रहा है। तो आप क्या कर सकते हैं कि इसके अकॉर्डिंग भी पार्स कर सकते हैं। एनीवे, सो इसके बाद मुझे क्या करना है, एल्स अगर ये एग्जीक्यूट हो जाता है सक्सेसफुली, इसके बाद मेरे पास एक सिंपल सा अरे रहेगा जिसे मैं भेज दूंगा। वही प्रोसेस है, डॉलर रिस्पॉन्स को हम कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देते हैं, status true, message added successfully, ये मेरा header with response of 200 और मेरा हो गया। बट यहाँ पर एक इशू भी हो सकता है एल्स, तो भी हम एरर भेज सकते हैं कि let's say error preparing statements, और अब ये एक सर्वर एरर है, तो सर्वर एरर यूजुअली 500 का होता है, तो मैं इसे यहाँ पर से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं, ये हो जाएगा आपको 500 and it's not okay. Save करते हैं। सो अगर कोई एरर हो स्टेटमेंट प्रिपेयर करने में तो फिर ये एक इशू है। अब यहाँ पर मेरा सारा कोड हो गया डेटा को क्रिएट करने का। ओके, सेव करते हैं, वापस आते हैं। फिलहाल अगर मैं सेंड करूँ तो ओके एम्प्टी फील्ड। अगर मैं यहाँ पर एक नोट डालूँ, लेट्स से एक नोट, और ये होगा नोट सेंड यूजिंग इंसोम्निया। अब मैं इस पर अगर सेंड करूँ तो आप देख सकते हो मुझे बताया जा रहा है एडेड सक्सेसफुल, यानी कि अगर मैं होम पे जाके सेंड करूँ तो मेरे पास यहाँ पे दो नोट्स हैं, एक तो inserted by P H P my admin, दूसरा नोट सेंट यूजिंग इंसोम्निया, दोनों का टाइम स्टैम्प है, दोनों की आईडी भी है। सो ये दो चीज़ें हमने यहाँ पे सक्सेसफुली कर ली। तीसरी काम यहाँ पे करते हैं जो कि है delete request. So delete note, तो ये हो गया मेरा डिलीट नोट का क्रिएट करते हैं। यहाँ पर जो मेथड होगा मेरा वो होगा डिलीट। डिलीट नोट पे हम क्या करेंगे, हम आईडी भेजेंगे और उस आईडी के नोट को डिलीट कर देंगे, सिंपल तरीका है। सो हम ग्रैब करते हैं यहाँ से अपना यूआरएल से यहाँ पर पेस्ट करते हैं। ओके, फिलहाल मैं अगर डिलीट रिक्वेस्ट सेंड करूँ तो मुझे यहाँ पर कोई भी बॉडी नहीं मिल रही है। सो हम चलते हैं अपने डिलीट रिक्वेस्ट के पास। तो यहाँ पर मैं बोलता हूँ डिलीट अ नोट, of the given ID. तो जो भी आईडी भेजा जा रहा है उस आईडी के नोट को हमें यहाँ पे डिलीट करना है। अब यहाँ पे कोड बहुत ज़्यादा सिमिलर होगा तो जल्दी से हम करते हैं। सबसे पहले तो मुझे यहाँ पर डिकोड कर लेना है इस डेटा को ग्रैब करके। सो ये मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। अब मुझे जब डेटा मिल जाएगा सो अगेन मुझे चेक करना है कि ये डेटा नल है या नहीं। सो ये जो मेरा पूरा इफ़ पार्ट था ये मैं यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर देता हूँ। अब अगर ये नल नहीं है यानी कि एल्स पार्ट में मुझे क्या करना है, मुझे सिंपल सा एसक्यूएल रन करना है जहाँ पर हम क्या करेंगे कि हम इसे डिलीट कर देंगे। सो, मेरे पास एक होगा डॉलर एसक्यूएल जो कि होगा delete from notes where ID, और वो आईडी मुझे मिलेगी डेटा से। सो, डेटा से जैसे हम यहाँ पर नोट ग्रैब कर रहे थे वैसे हम डेटा से आईडी ग्रैब कर लेते हैं, delete from notes where ID is equal to जो भी हमने आईडी भेजी है वो बेसिकली ये एक्चुअली एल्स पार्ट में होगा। सो, ये यहाँ पर आएगा। अब जैसे मेरे पास एसक्यूएल है, मुझे यहाँ पे रन करना है, यानी कि मैं simply dollar result is equal to my S Q L I query यहाँ पे रन कर दूंगा और रिस्पॉन्स में मैं भेज देता हूँ डिलीटेड सक्सेसफुली। ऐसा हम यहाँ पे इसलिए कर रहे हैं क्योंकि मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि जो भी मेरा क्लाइंट होगा वो केवल उसी नोट के लिए रिक्वेस्ट करेगा जो कि एक्चुअली एग्जिस्ट करता है। सो, यहाँ पे वेल ये पॉसिबिलिटी है कि अगर किसी पास एपीआई एक्सेस हो तो वो रिक्वेस्ट कर सकता है किसी ऐसी आईडी के लिए जो कि एग्जिस्ट नहीं करती है, बट हम यहाँ पे उस चीज़ को नेग्लेक्ट करके चल रहे हैं क्योंकि हम खुद अपना क्लाइंट भी कोड कर रहे हैं। यहाँ पे सेंड करो, मुझे स्टेटस फॉल्स मिल रहा है, एम्प्टी फील्ड, मेरा बॉडी होना चाहिए जेसन टाइप का, जहाँ मुझे बताना है कि मैं कौन से आईडी को डिलीट करना चाहता हूँ। यहाँ पे बात करता है कि अगर मैं सपोज आईडी भेज देता हूँ टेन, और ये बात हमें पता है कि टेन आईडी का रिसोर्स हमारे पास नहीं, यानी कि टेन आईडी का कोई भी नोट अवेलेबल नहीं है। अगर मैं सेंड करूँ तो भी मुझे मिलेगा डिलीटेड सक्सेसफुली, ऑल्दो कुछ भी डिलीट नहीं हो रहा है, क्योंकि जब कोई है भी नहीं, तो अगर आप एक डिलीट रिक्वेस्ट कर रहे हो तो वो डिलीट हो ही जाएगा। बट अगर मैं लेट्स से भेज रहा हूँ, हम एक नया नोट बनाते हैं, लेट्स से क्रिएट नोट, मैं बोलता हूँ कि हाँ get ready to be deleted, send करते हैं, होम पे जाके वापस सेंड करते हैं, एक नोट है आईडी थ्री के साथ, डिलीट में जाके मैं यहाँ पे आईडी को थ्री करके मैं सेंड करता हूँ, बताया जा रहा है डिलीटेड सक्सेसफुली। अगर मैं होम पे जाके वापस पे सेंड करूँ, अब आईडी थ्री के हमारे यहाँ पे कोई भी नोट अवेलेबल नहीं है। ये हो गया मेरा डिलीट करने का तरीका, जो कि काफ़ी सिंपल था। अब आता है last but not the least put, जिसे यूज़ करके हम क्या करते हैं, हम अपडेट करते हैं किसी भी नोट को। सो अपडेट अ नोट, तो अपडेट करने का प्रोसेस अगेन सेम है। क्या करना है हमें, हमें सबसे पहले डेटा को ग्रैब करना है जो कि आप भेज रहे हैं एज अ जेसन। उसके बाद हमें अगेन चेक करना है कि वो डेटा नल है या नहीं। अगर नल हो तो हम भेज देंगे कि ओके एम्प्टी फील्ड्स। अगर ये डेटा नल नहीं है सो हमें क्या करना है यहाँ पे, जैसे हम अपने नॉर्मल क्वेरीज रन कर रहे थे प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट के साथ, जहाँ पर हम ऑब्वियसली हम डेटा को क्रिएट कर रहे हैं, हमें वहाँ पे अपडेट करना है।
सो लेट्स सी हम क्या क्या चीज़ कॉपी कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो एसक्यूएल है इसे हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं एक एक करके, ताकि कहीं कोई एरर ना हो, पेस्ट करते हैं। ये मेरा SQL insert into notes, obviously मुझे यहाँ पे जो चीज़ रन करनी है वो होगा अपडेट नोट्स, और यहाँ पर मुझे क्या करना है, मुझे यूज़ करना है, um, set note is equal to question mark, और यहाँ पे वैल्यूज़ की जगह मेरा कंडीशन होगा, so note is equal to question mark where ID is equal to question mark. So ये हो गया मेरा एसक्यूएल। इसके बाद सिंपल मुझे, आ, स्टेटमेंट को बाइंड करना है, मैं कॉपी कर लेता हूँ उसको भी। सो इफ अगर ये सक्सेसफुली हो जाता है तो हम अपना उसका कोड रन करेंगे, एल्स अगर बाइंड करने में कोई भी एरर आया तो हम यहाँ पे सिंपली रिस्पॉन्स कर देते हैं कि एरर प्रिपेयरिंग स्टेटमेंट्स। अब अगर सपोज कि, आ, बाइंड करने में कोई एरर नहीं आया है तो मुझे क्या करना है, जो मैंने यहाँ पे ये चीज़ें रन की हैं, हम पहले स्टेटमेंट को बाइंड करते हैं, हम सॉरी प्रिपेयर करने में कोई अगर यहाँ पे एरर नहीं आया हो तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, बाइंड करेंगे पैरामीटर्स को और फिर उसे एग्जीक्यूट करेंगे और फिर भेज देंगे एडेड सक्सेसफुली, जो कि फिलहाल यहाँ पे होना चाहिए अपडेटेड सक्सेसफुली। मैं यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, एक एक करके ध्यान देते हैं। अब यहाँ पर जो मेरा स्टेटमेंट है वो दो यहाँ पे पैरामीटर्स हैं। पहला पैरामीटर आएगा डेटा नोट, पर जो मेरा दूसरा पैरामीटर आएगा वो आएगा डॉलर डेटा देन आईडी, यानी कि मुझे यहाँ पे आईडी भी चाहिए कि मैं कौन से नोट को अपडेट करने की बात कर रहा हूँ। काफ़ी ऑब्वियस है। यहाँ पर एडिट की जगह हम बोलेंगे अपडेटेड सक्सेसफुली और H T T P response 200 के साथ हम सेंड कर देंगे। वापस चलते हैं, यहाँ पे एक न्यू रिक्वेस्ट क्रिएट करते हैं जो कि होगा अपडेट नोट, और ये जो अपडेट नोट है ये हो गया आपको पुट तरीके का। नॉर्मली एपीआई में यही होता है, गेट को हम यूज़ करते हैं किसी भी रिसोर्स को फेच करने के लिए, पोस्ट को क्रिएट करने के लिए, डिलीट को डिलीट करने के लिए और पुट को अपडेट करने के लिए। ऑल्दो कुछ लोग अलग कर सकते हैं, सो ये अलग अलग लोगों पे डिपेंड करता है। वैसे यहाँ पे कॉपी करता हूँ, पुट में हम यहाँ पे पेस्ट करते हैं, सेंड करते हैं, हमें मिलेगा एम्प्टी फील्ड, क्योंकि ऑब्वियसली हमें यहाँ पे जेसन में डेटा भेजना है। अब मैं यहाँ पे क्या चाहता हूँ, अगर मैं होम पे जाऊँ, अगेन सेंड करूँ, तो आईडी 1 पे है inserted by P H P my admin. So मैं इसे चेंज करके inserted using P H P my admin करना चाहता हूँ। तो अपडेट नोट पे चलते हैं, बताते हैं कि जो आईडी है वो है 1 और जो हम अपडेट करना चाहते हैं अपने नोट को वो टेक्स्ट होगा इंसर्टेड यूजिंग कैपिटल में P H P my admin. Save, इसे हम सेंड करते हैं, बताया जा रहा है अपडेटेड सक्सेसफुली। अगर ये सच में सक्सेसफुली अपडेट किया तो अगर मैं होम पे जाके फेच करूं तो आप देख सकते हैं ये लिख रहा है inserted using P H P my admin. कुछ और भी कर सकते हैं, let's say updated, updated using Insomnia and Inserted using P H P my admin. Send करते हैं, होम पे जाते हैं, वापस सेंड करते हैं, मुझे यहाँ पर ये बड़ा सा मिल रहा है। उप्स, मैंने एस को कैपिटल छोड़ दिया है, इसे मैं जल्दी से स्मॉल कर देता हूँ। वापस से सेंड करते हैं, वापस से यहाँ पे सेंड करेंगे, मेरा वो चीज़ अपडेट हो गया। सो आई थिंक हमारा एपीआई का जो पूरा डिज़ाइन है यहाँ पे वो कंप्लीट है। मेरे पास चार रिक्वेस्ट चाहिए बेसिक क्रड ऑपरेशन के लिए, वो चारों यहाँ पे रेडी है। अब मुझे सिंपली flutter को यूज़ करना अपना क्लाइंट कोड करने के लिए, ताकि मैं इस एपीआई को यूज़ करके एक एप्लीकेशन बना सकूँ, क्योंकि ऑफकोर्स मैं लोगों को इंसोम्निया तो देने वाला हूँ नहीं। ऑलराइट, सो अब जबकि हमारा PHP का API का सेक्शन रेडी हो गया है, अब हमें क्या करना है, अब हमें flutter में कोड करना है। सबसे पहले मैं अपने ब्राउज़र को क्लोज कर लेता हूँ, इसको मुझे कोई काम नहीं है। यहाँ पर मैंने कोड रख दिया, सब कुछ ऑलरेडी Github पे है, तो आप वहाँ से सिंपली कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। ओके, ये मेरा इंसोम्निया मैं तब तक इसे यहाँ पे छोड़ देता हूँ। और बाय द वे मुझे ये भी चाहिए सर्वर अप एंड रनिंग रखने के लिए। सो, एक न्यू टैब में हम यहाँ पे क्रिएट करते हैं अपना प्रोजेक्ट। मैं स्विच करता हूँ ट्यूटोरियल्स डायरेक्टरी में, और ट्यूटोरियल्स डायरेक्टरी में मैं सिंपली यूज़ कर रहा हूँ flutter क्रिएट, और इसे मैं नाम देता हूँ let's say Notes app, और एंटर हिट करते हैं। यहाँ पे मेरे लिए प्रोजेक्ट क्रिएट कर देगा। प्रोजेक्ट क्रिएट होते ही वापस स्विच करते हैं Notes App में, कोड को यूज़ करके इसे मैं यहाँ ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे मुझे कुछ चीज़ें करनी है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे अपना एमुलेटर अप एंड रनिंग कर लेता हूँ। साथ में मुझे यहाँ पे कुछ एसेट्स भी डालने हैं, तो वो मैं जल्दी से कर लेता हूँ। यहाँ पे केवल एक एसेट्स फोल्डर डाल रखा है, जहाँ पर मेरे पास एक फॉन्ट है बोल्ड और रेगुलर। मैं इसे क्लोज कर लेता हूँ। सेम एसेट्स को हम pubspec.yaml में भी डाल देते हैं। सो इसे मैं नाम दे देता हूँ सिंपली कस्टम फॉन्ट। ये हो गया मेरे दो एसेट्स, और ये जो मेरा बोल्ड है वो जब वेट 800 होगा तो हम उसे यूज़ करेंगे। इसके अलावा मुझे यहाँ पे कुछ डिपेंडेंसीज भी चाहिए। सो डिपेंडेंसी से मुझे चाहिए D I O, I N T L and line icons. अब सबसे पहली बात यहाँ पे कि हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि हम कैसे एच टी टी पी को यूज़ करके अलग अलग टाइप के रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं डी आई ओ यानी डी ओ पैकेज को यूज़ करने वाला हूँ ताकि कॉन्सेप्ट ज़्यादा क्लियर हो। उसके अलावा I N T L package को हम यूज़ कर रहे हैं डेट टाइम को पार्स करने के लिए और लाइन आइकन सिंपल आइकन्स के लिए। इसे हम यहाँ पे सेव कर लेते हैं और मेरा यहाँ का काम अब यहाँ पे हो चुका है। मुझे चलना है Android app source main Android manifest X M L file. यहाँ पे मुझे क्या करना है, एक सिंपल सी चीज़ हमें यहाँ पे करनी होती है। हमें यहाँ पे डालना होता है अपने एक्टिविटी में, हमें यहाँ पे सिंपली डालना होता है Android dot uses clear text traffic to true, जिसके कारण क्या होता है कि हम एच टी टी पी एस ही नहीं एच टी टी पी रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं। इसके अलावा कई बार लोग यहाँ पे इंटरनेट यूसेज भी डाल देते हैं। ऑल्दो हम यहाँ पे इंटरनेट को नहीं यूज़ करने वाला, बट अगर आप इसे कहीं डिप्लॉय कर दे तो आपको यहाँ पे इंटरनेट का परमिशन भी डालना रहेगा। आप यहाँ से लेबल भी चेंज कर सकते हैं अच्छे दिखने के लिए। Let's say notes app save करते हैं और इसे भी मैं यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। सो ये हो गया मेरा यहाँ का काम। अब मैं इसे एज इट इज़ रन करता हूँ, बट उसके पहले कुछ चीज़ें यहाँ पर हम चेंज कर देते हैं। ऑल राइट, तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे कलर चेंज किया, टाइटल चेंज किया, तब ये कुछ ऐसा दिख रहा है। मैं यहाँ पे डीबग शो चेक मैट बोनर बैनर को भी बेसिकली फॉल्स कर देता हूँ। अब जो मेरा होम पेज है ये मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं चाहिए, इसे हम यहाँ से पूरी तरह से हटा देते हैं। ये मेरा सिंपल सा होम पेज रहेगा, टाइटल को हम यहाँ पे सेंड नहीं कर रहे और मैं बेसिक सा होम पेज यहाँ सेटअप कर देता हूँ।
ऑलराइट, तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने क्या किया, जो मेरा फॉन्ट फैमिली है मैंने by default custom font set कर दिया है। यहाँ पे मेरा एक ऐप बार है जहाँ पर एक टाइटल है जो कि नोट्स है टाइटल। ओके, इसके अलावा मुझे यहाँ पे एक और चीज़ चाहिए जो कि है फ्लोटिंग एक्शन बटन, जिस पर क्लिक करके आप एक पेज पे मूव करेंगे जहाँ पर आप एक नोट को क्रिएट कर सकते हैं। ये हो गया एक फ्लोटिंग एक्शन बटन। और यहाँ पे अगेन कुछ चीज़ें चाहिए होती है जैसे कि ऑन प्रेस्ड, फिलहाल मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं डाल रहा हूँ। तो मुझे चाइल्ड चाहिए जो कि होगा एक आइकन, और ये मेरा लाइन आइकन से आएगा, लाइन आइकन्स डॉट प्लस, जिसके लिए मुझे यहाँ पे इस पैकेज को इंपोर्ट करना पड़ेगा। ऑल्दो यहाँ पे काम कर रहा है, मुझे प्लस का साइन मिल रहा है, बट फिर भी हमें एरर दे रहा है, आई थिंक पार्सिंग के कारण। एनीवे इसे हम यहाँ पे सेव कर लेते हैं और मेरे पास यहाँ पर ये फ्लोटिंग एक्शन बटन रेडी है और ये मेरा सिंपल सा पेज भी रेडी है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है जो मेरा बॉडी होगा, वहाँ पे मेरे पास एक फ्यूचर बिल्डर होगा जिसे यूज़ करके हम ग्रैब करेंगे नोट्स और उसे हम शो करेंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक सिंपल क्लास बना लेता हूँ। ओके, लाइब्रेरी में लेट्स से मेरे पास एक फोल्डर है कंट्रोलर, और यहाँ पर मेरे पास एक दूसरा, यहाँ पर मेरे पास फाइल है नोट्स कंट्रोलर डॉट डार्ट, जहाँ पे मैं एक क्लास बना लेता हूँ लेट्स से नोट्स कंट्रोलर। ये मेरा क्लास यहाँ पर इसलिए क्योंकि ये जो मेरा नोट्स कंट्रोलर है यहीं पर मैं सारी API calls में करूँगा और मैं डेटा उसके अकॉर्डिंग रिटर्न करूँगा। सो, यहाँ पे अगेन जैसा हमने पहले भी किया हुआ है ऑलरेडी HTTP में, हम सेम काम करेंगे। मेरा एक स्ट्रिंग होगा बेस अंडरस्कोर URL और ये स्ट्रिंग होगी आपको H T T P colon double slash ten point zero point two point two, क्योंकि ऑब्वियसली हम यहाँ पे एमुलेटर को यूज़ कर रहे हैं, स्लैश यहाँ पर हमें कॉल करना है notes underscore A P I को। ये हो गया मेरा base U R L, okay, base underscore U R L, okay, और इसे हम यहाँ पे रिक्वेस्ट करने वाले हैं। दूसरी चीज़ जो मुझे यहाँ पे चाहिए वो है dio। सो एक हमें dio इंस्टेंस चाहिए, सो do एक्चुअली मुझे इसके वापस से क्लोज करके फिर से रन करना चाहिए। अब आई थिंक यहाँ पे मुझे कोई इशू नहीं होगा, मुझे यूज़ करना है dio एक इंस्टेंस जो कि होगा do, क्योंकि इसे हम यूज़ करके यहाँ पे अपना रिक्वेस्ट करने वाले हैं। अब यहाँ पे पॉइंट आता है कि हमें अलग अलग मेथड्स बनाने पड़ेंगे जिसे यूज़ करके हम डेटा को ग्रैब कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे पास लेट्स से कि हम एक मेरा मेथड हो गया गेट नोट्स, जिसे यूज़ करके हम नोट्स को फेच करेंगे। अब यहाँ पे अगर आप अलर्ट्स वगैरह शो करना चाहते हो तो मैं यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट को भी एज अ पैरामीटर ग्रैब कर सकता हूँ, जिससे क्या होगा कि हम हम दिखा सकते हैं कि एरर, बट मैं यहाँ पे ऐसा नहीं करूँगा, मैं कॉन्टेक्स्ट को ग्रैब नहीं करूँगा, हम सिंपली एरर शो करेंगे फ्रंट एंड में, क्योंकि ये ज़्यादा बेटर तरीका है। और भी अच्छे आर्किटेक्चर के लिए हम यूज़ करते हैं provider, GetX, MobX, bloc pattern जैसे प्लगइन्स। फिलहाल हम सिंपल आर्किटेक्चर रखते हैं। ये हो गया मेरा गेट नोट्स, जहाँ पर मुझे क्या करना है, अगेन ट्राई एंड कैच की यहाँ पे बात है, so try and catch. But वहाँ पर हम कैच करते थे एक चीज़ जो कि था आपको सॉकेट एक्सेप्शन। यहाँ पे हमें कैच करना है, तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे ऑन do एरर तो हम यहाँ पे कैच करेंगे अपना ई, जो कि है मेरा एरर। अब ट्राई में मुझे यहाँ पे रिक्वेस्ट करने की कोशिश करनी है, सो मेरे पास आएगा response. So our response is equal to await dio dot get, बिल्कुल सेम है जैसा कि हम you know H T T, H T T P को यूज़ करे करते थे। यहाँ पे मेरा होगा बेस यू आर एल। इसके बाद हम यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे ओके, हमें स्टेटस कोड को बेसिकली चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है, मैं यहाँ पे सिंपली प्रिंट कर देता हूँ रिस्पॉन्स डॉट डेटा। ओके, यहाँ पे बॉडी में नहीं आएगा, डेटा में आएगा। और इसके अलावा अगर कोई dio का एरर है तो एरर होगा ई, मैं यहाँ पे सिंपली प्रिंट कर देता हूँ ई, जो कि पूरा एरर को प्रिंट कर देगा। इसे हम सेव करते हैं, वापस चलते हैं मेन डॉट डार्ट में। यहाँ पे मुझे चाहिए बॉडी, मेरा बॉडी होगा एक फ्यूचर बिल्डर। फ्यूचर बिल्डर में मेरे मुझे दो चीज़ें चाहिए, एक तो फ्यूचर, दूसरा बिल्डर। बिल्डर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर हम यूज़ करते हैं context and snapshot. Basically future builder क्या करता है, किसी एक फंक्शन को रन करेगा और उसके रिजल्ट के अकॉर्डिंग बाद में ऑटोमेटिकली रिफ्रेश करके री रेंडर कर देता है विजेट्स को। सो मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ if snapshot dot has data, यानी कि सब कुछ सक्सेसफुल रहा है। Else if snapshot dot has error, यानी कि अगर यहाँ पे एरर है, और एल्स यानी कि ना तो डेटा है ना तो एरर है, यानी कि अभी कुछ तो हो रहा है, शायद रन कर रहा होगा। तो अगर कुछ भी नहीं है तो मैं सेंटर में एक चाइल्ड डालता हूँ जो कि रहेगा एक सिंपल सा टेक्स्ट, जहाँ पर हम सिंपली बोल रहे हैं फेचिंग योर नोट्स। इसके अलावा अगर कुछ तो एरर है, तो यानी कि अगर यहाँ पर पास एरर है तो हम यहाँ पे अगेन ये सेम चीज़ करते हैं। मैं इसे एक्चुअली कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट कर देते हैं, बट यहाँ पे फेचिंग योर नोट्स की जगह हम यूज़ करेंगे dollar snapshot dot error. Okay, तो जो भी स्नैपशॉट एरर होगा वो दिखाएंगे। और अगर यहाँ पर डेटा है तो हम रिटर्न करते हैं यहाँ पे simply container, so return a container. बाद में हमें यहाँ पर एक्चुअली पूरी लिस्टिंग करनी है, बट फिलहाल केवल कंटेनर। इसे हम सेव कर लेते हैं। यहाँ पर हमें एक फ्यूचर भी डालना है, सो इसके लिए हमें पहले यहाँ पे अपने नोट सर्विस क्लास के ऑब्जेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा। So note controller, let's say notes controller is equal to एक नोट्स कंट्रोलर, ऑलराइट। और यहाँ पर मैं सिंपली जो मेरा फ्यूचर होगा वो होगा नोट्स कंट्रोलर डॉट यहाँ पर है गेट नोट्स। इसे मैं सेव कर तो इसे वापस से रन करते हैं। ऑलराइट, मैंने यहाँ पे बेसिक स्टाइलिंग डाल दिया है और ऐप को मैंने यहाँ पे रन कर लिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे बताया जा रहा है फेचिंग योर नोट्स। ऐसा इसलिए है क्योंकि ऑल्दो मैं फ्यूचर में इसे कॉल कर रहा हूँ, यहाँ से कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहे हैं, तो फ्यूचर को पता नहीं है कि स्टेटस क्या है, तो वो कंटिन्यूसली ये बता रहा है कि ठीक है अभी तक नोट्स को फेच करने की कोशिश कर रहे हैं। ऑल्दो अगर आप कॉन्सोल पर ध्यान दें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं जो भी डेटा भेज रहा था status true, message fetched successfully, और डेटा में यह सारा जो मुझे नोट्स है वो मुझे दिख रहा है। अब पहले हम गेट नोट्स के पार्ट को क्लियर करते हैं, तो आप देख सकते हैं कि डेटा में हम एक लिस्ट भेज रहे हैं अपने नोट्स का। इसे मैं स्मॉल करता हूँ, वापस चलते हैं नोट्स कंट्रोलर में, तो हम ये बता रहे हैं कि जो मेरा गेट नोट्स है ये फ्यूचर में रिटर्न करेगा एक लिस्ट, ओके, जो कि होगी एल I S T.
सो गेट नोट जो फ्यूचर में रिटर्न एक लिस्ट को रिटर्न करेगा, यहाँ पर अगर कोई एरर है तो हम प्रिंट करने के बाद ये बोल रहे हैं रिटर्न फ्यूचर डॉट एरर, और एरर ये होगा एरर फेचिंग योर नोट्स। तो जब भी आपके सर्वर से कोई एरर हो तो यहाँ पर हम वो टेक्स्ट दिखा देंगे कि एरर फेचिंग योर नोट्स। पर अगर यहाँ पे रिस्पॉन्स सक्सेसफुल है तो मुझे यहाँ पे क्या करना है, मुझे यहाँ पे भेजना है अपने रिस्पॉन्स का डेटा। तो उसके लिए हम यहाँ पे बोलेंगे return, okay, return response dot data. But हमें पूरा डेटा नहीं भेजना, हम उस डेटा के अंदर का केवल जो मेरा डेटा की के साथ डेटा है हमें वो भेजना है। अब मैं अगर यहाँ पे सेव करूँ तो आप देख सकते हैं कि ये गायब हो गया। रीज़न ये क्योंकि हम यहाँ पे डेटा होने पर एक केवल कंटेनर दिखा रहे हैं। अगर हम यहाँ पे एक चाइल्ड में टेक्स्ट डाल दें और टेक्स्ट में पूरा स्नैपशॉट डॉट डेटा दिखा दूँ तो एक्चुअली ये बोल रहा है कि नल हो सकता है, और मुझे यहाँ पर एक्चुअली टाइप कास्ट कर देना चाहिए एज ए लिस्ट। सो अब ये मुझे बोला है कि हम इसे लिस्ट को डायरेक्टली यहाँ प्रिंट नहीं कर सकते हैं, तो मुझे यहाँ पे बोलना है डॉट टू स्ट्रिंग। सेव करते हैं, आप देखें कि यहाँ पर मुझे जो पूरी मेरी लिस्ट है वो मुझे यहाँ पर दिख रही है। ओके, अब जब ऐसा हो जाता है तो हमें क्या करना है, हमें कंटेनर ना रिटर्न करके हम यहाँ पे रिटर्न करेंगे एक लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर, जो क्या करेगा जितने मेरे आइटम्स उसके अकॉर्डिंग बिल्ड करेगा। अब ये लेता है कॉन्टेक्स्ट और एक लिस्ट ऑफ आइटम्स होते हैं तो वो उसका एक यहाँ पे इंडेक्स लेता है हर इंडेक्स के डेटा को स्क्रॉल करने के लिए, एक्सेस करने के लिए। सो ये होगा मेरा कॉन्टेक्स्ट एंड इंडेक्स। यहाँ पर आइटम बिल्डर के साथ हम एक और चीज़ यूज़ करते हैं, आइटम काउंट, और मेरा आइटम का काउंट होगा snapshot dot data dot length, यानी कि जितने भी आइटम्स है उतने मुझे यहाँ पे डालना है। यहाँ पे नल चेक आ गया, मुझे यहाँ पर एक कॉलन डालना पड़ेगा कि ठीक है नल सेफ्टी को साथ हम यहाँ पे रन करते हैं। अब मुझे यहाँ पे रिटर्न करना है कुछ तो, तो मैं यहाँ पे रिटर्न करूँगा एक कार्ड, और उस कार्ड के अंदर क्या होगा, उस कार्ड के अंदर होगा मेरा एक चाइल्ड जो कि होगा एक बेसिकली लिस्ट टाइल। अब इस लिस्ट टाइल में कुछ कुछ चीज़ें होंगी। यहाँ पर मैं सिंपली टाइटल को शो करता हूँ, टेक्स्ट जो कि यहाँ पे केवल टाइटल ही रहेगा। तो अगर मैं सेव करूँ आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे यहाँ पे दो लिस्ट टाइल्स हैं, दो दो लिस्ट टाइल है, दो कार्ड है, दो इसलिए है क्योंकि यहाँ पर जो हम सर्वर से भेज रहे हैं तो हम दो एलिमेंट्स भेज रहे हैं। तो हम देखते हैं, पहले यहाँ पे एलिवेशन को मैं थोड़ा 5.0 कर दूँ। यहाँ पे मैं कार्ड को थोड़ा चेंज कर दे रहा हूँ, इसे मार्जिन दे दे रहा है, एक एलिवेशन दे दे रहा है, एक शेडो कलर दे दे रहा है। मुझे यहाँ पर दो चीज़ें दिख रही है टाइटल। तो वो जो मेरा यहाँ पर रिटर्न कर रहा है मैं कार्ड, यहाँ पर मैं एक मैप जनरेट कर लेता हूँ अपने डेटा का। सो एक मैप होगा मेरे डेटा का जो कि आएगा स्नैपशॉट डॉट डेटा और ये जो पर्टिकुलर इंडेक्स है उसका डेटा। सो ये हर एक इंडेक्स का डेटा हमें यहाँ पे मिल जाएगा और इस चीज़ को यहाँ पे ग्रैब करने के लिए यहाँ पर मैं डालना होगा। मुझे ये मिल गया डेटा। अब मैं यहाँ पर सिंपली डॉलर यूज़ कर सकता हूँ और मैं डेटा में से जो मेरा नोट्स का आई थिंक नोट है वो मैं यहाँ पे दिखा सकता हूँ। सेव करेंगे सो ये नोट होगा और ये बहुत ज़्यादा बड़ा दिख रहा है, मुझे इतना बड़ा नहीं दिखाना है, तो कुछ चीज़ें यहाँ पर हम ऐड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैक्स लाइन वन होगा, जो मेरा ओवरफ्लो है वो होगा टेक्स्ट ओवरफ्लो डॉट एलिप्सिस। इसके अलावा कुछ बेसिक स्टाइलिंग भी डाल देते हैं।
जैसे कि फॉन्ट साइज होगा वो यहाँ पर 20 होगा। आप देख सकते हैं कि हमें केवल एक यहाँ पर एलिमेंट दिख रहा है जो कि है मेरा टाइटल। तो ये दो नोट्स जो हमने बनाए थे, अब हमें यहाँ पर ये दोनों नोट्स दिख रहे हैं। यहाँ पर हम कुछ कुछ चीज़ें करना चाहते हैं नोट्स के साथ इसे बेटर बनाने के लिए। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे जो कंटेंट पैडिंग है वो यहाँ पे चेंज करना चाहता हूँ लिस्ट टाइल की, ताकि ये थोड़ा हमको पैडिंग के साथ दिखे एक सेंटर में। इसके अलावा जो सब टाइटल है वहाँ पर मैं क्या करना चाहता हूँ, सब टाइटल मैं यहाँ पे डेट दिखाना चाहता हूँ। सो जो मेरा डेट आएगा उसके लिए पहले तो हमें डेट को फॉर्मेट करना पड़ेगा और फिर उसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट करेंगे। So after this title we have subtitle. Subtitle जो होगा एक टेक्स्ट विजिट होगा, यहाँ पर जो टेक्स्ट आएगा वो आएगा डेट फॉर्मेट, और डेट को फॉर्मेट करने का जो मेरे यहाँ पे फॉर्मेट है और D D dash M M dash Y Y Y Y यानी कि ईयर के लिए, और इसके अलावा के के कोलन एम एम और एक ए टाइम को पार्स करने के लिए। इसके बाद होगा डॉट फॉर्मेट। हम किसी चीज़ को फॉर्मेट करना चाहते हैं तो हम डेट को फॉर्मेट करना चाहते हैं, हमें यहाँ पे एक डेट भी जनरेट करना पड़ेगा और फिर उसे हम करेंगे टू स्ट्रिंग। अब ये जो डेट है ये हम कैसे करेंगे, तो हम डेट टाइम को यूज़ करते हैं ताकि जो मुझे स्ट्रिंग मिल रहा है डेट का उसे हम पार्स कर सके। तो जैसे मुझे यहाँ मैंने बनाया था मैप डेटा का, मुझे यहाँ पे चाहिए डेट टाइम, डेट टाइम जो कि आएगा डेट इज इक्वल टू और ये आएगा डेट टाइम डॉट पार्स, और मुझे जो पार्स करना है फॉर्मेटेड स्ट्रिंग वो आएगा डेटा के अंदर से डेट। एक्चुअली ये चीज़ मैं वहाँ भी कर सकता हूँ बट मैं यहाँ पे कर रहा हूँ ताकि थोड़ा सिंपल रहे। हम सेव करेंगे, बताया जा रहा है कि null is not a sub type of string. Let's see ये क्यों आ रहा है मुझे यहाँ पे, ऐसा इसलिए क्योंकि ये डेट नहीं, ये एक्चुअली डेट टाइम है। अब मैं अगर सेव करूँ तो आप देख सकते हैं कि जिस डेट को हमने ये बनाया था ये भी हमें यहाँ पे दिख रहा है। इसे मैं थोड़ी सी स्टाइलिंग दे देता हूँ। सो ये हो गया यहाँ पे डेट, और इसे एक्चुअली बेटर बनाने के लिए मैक्स लाइन्स को हम टू कर देते हैं। अब मुझे एक और चीज़ चाहिए, वो है कि मुझे यहाँ पर दिखाना एक डिलीट बटन जिसे यूज़ करके लोग डिलीट कर सकते हैं। तो सब टाइटल के बाद मेरे पास होगा ट्रेलिंग विजिट जो कि होगा एक आइकन बटन, जहाँ पर ऑन प्रेस प्रॉपर्टी जो है ये हम बाद में डालेंगे, पर जो यहाँ पे मेरा आइकन है वो आएगा लाइन आइकन से। So line icons dot delete के डॉट ट्रैश करके है, कोई नहीं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें एक ट्रैश का आइकन दिख रहा है, इसका कलर मैं रेड कर देता हूँ। सो इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपका ये नोट्स डिलीट होना चाहिए। मेरे पास ऑलरेडी डिलीट करने की एपीआई है तो हमें सिंपली उस पर रिक्वेस्ट कर देना है। और साथ में यहाँ पर एक स्लैश एन डाल देता हूँ, सिंपल तरीका एक न्यू लाइन यहाँ पे इंसर्ट करने का ताकि ये ठीक से दिखे। ऑलराइट, सो मैंने यहाँ पे एक चीज़ कर ली जो कि हमने यहाँ पे गेट कर लिया। अब इस प्लस पे जब आप क्लिक करेंगे तो हम एक न्यू पेज पे जाएंगे जहाँ पर हम एक नए नोट को क्रिएट कर सकते हैं। सो हम वापस चलते हैं लिब में, यहाँ पर मैं एक न्यू पेज बना लेता हूँ। हम let's say add underscore note dot dart. अब ऐड नोट डॉट डार्ट का प्रोसेस यहाँ पे मुझे काफ़ी सिंपल रखना है। सो मटेरियल डॉट डार्ट, यहाँ पर स्टेटफुल विजिट जो कि हो जाएगा, लेट्स से इसका हम नाम रखते हैं नोट एडिटर।
यहाँ पर अगेन मेरे पास एक स्कैफोल्ड होगा। इस स्कैफोल्ड के अंदर मेरा ऐप बार होगा जहाँ पर हम बोल रहे हैं सिंपली ऐड नोट। मेरे पास यहाँ पर एक बॉडी होगी जो कि कॉलम होगी। सो मेरी होगी बॉडी जो कि है कॉलम। इस कॉलम में मेरे पास चिल्ड्रन है ऑब्वियसली। सबसे पहले मुझे एक पैडिंग चिल्ड्रन चाहिए जिसके अंदर एक एलिवेटेड बटन होगा जिस पे क्लिक करने पे हम सिंपली हम नोट्स पे क्लिक करते हैं। तो पहले मैं यहाँ पर एक एलिवेटेड बटन डाल देता हूँ, बट ये जो मेरा एलिवेटेड बटन है ये क्या रहेगा मेरे एक साइज्ड बॉक्स में। सो इसे हम रैप करते हैं एक विजेट से, विजेट होगा साइज्ड बॉक्स। साइज्ड बॉक्स में आप इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि जितने भी अवेलेबल हाइट है उस पर मैं अपना टेक्स्ट बॉक्स डाल दूंगा, बाकी सब में मेरा ये बटन रहेगा। सो इसको मैं 50 की हाइट और विड्थ इनफाइनाइट दे देता हूँ। और इसके अलावा क्या है, यानी कि साइज बॉक्स के ऊपर हम एली हम एक एक्सपैंडेड यूज़ करते हैं और एक्सपैंडेड के अंदर जो मेरा जो मेरा फील्ड है वो होगा, हाँ चाइल्ड है वो होगा एक टेक्स्ट फील्ड। इस टेक्स्ट फील्ड में हमें कुछ चीज़ें सेट करनी है, सो वो मैं जल्दी से कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पे थोड़ा सा डेकोरेशन देना है, बॉर्डर हो गया, फील्ड हो गया, add a note and all, so वो डाल देते हैं। उसके अलावा मुझे यहाँ पे सिंपली मैक्स लाइंस को नल कर देना है ताकि ये जितनी भी ज़्यादा उतना दिखे, बट मुझे मिनिमम लाइन कुछ तो रखनी है ताकि ये बहुत कम भी ना दिखे। इसके अलावा जो मेरा कीबोर्ड है वो मल्टी लाइन का होगा और जो मेरा टेक्स्ट का मैक्स लेंथ है मैं वो भी सेट करना होगा। मैं यहाँ पे टेन थाउजेंड लाइन सेट कर रहा हूँ, ऑल दो सर्वर के अकॉर्डिंग आप कम भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे थाउजेंड कर देता हूँ। और यहाँ पर ऑन चेंज हमें एक प्रॉपर्टी होती है जिसके लिए मुझे यहाँ पर एक वेरिएबल चाहिए। सो मेरा वेरिएबल रहेगा स्ट्रिंग टाइप का, स्ट्रिंग नोट, और यहाँ पर जब भी आप ऑन चेंज करेंगे सो हम नोट को वो वैल्यू असाइन कर देंगे। मुझे यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क डालना होगा कि हाँ ये वैल्यू नल हो सकती है क्योंकि यहाँ पर हमने डिक्लेयर किया तो वो नल हो सकती है। सेव करते वापस आते मेन डॉट डॉट पे चलते हैं हम अपने फ्लोटिंग एक्शन बटन के पास और यहाँ पे जब ये कोई क्लिक करेगा मैं यूज़ करना है navigator dot of context dot push material page route और यहाँ पर हम बिल्डर में यूज़ करेंगे कॉन्टेक्स्ट को ग्रैब करेंगे, कॉन्टेक्स्ट जो मेरा जाएगा वो कॉल करेगा हम नोट्स एडिटर को। सेव करते हैं। अब हम क्लिक करते हैं इस बटन पे, आप देख सकते हैं हम एक नए पेज में आ गए जहाँ पर एक ऐड ए नोट और यहाँ पर एक सिंपल सा बटन। इस बटन को अगर हम पैडिंग दे तो ये ज़्यादा बेटर दिखेगा, तो हम साइज बॉक्स को रैप करते हैं पैडिंग विजिट के साथ, राइट, इसे सेव कर देते हैं। अब ये नोट्स जो है मेरे यहाँ पे बीच में दिख रहा है ऐड नोट, और ऐड नोट में हम यहाँ पे थोड़ी सी स्टाइलिंग पेस्ट कर देते हैं। अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप सिंपली यहाँ पर अपना जो भी कंटेंट आपको डालना है वो आप डाल सकते हैं और आप ऐड नोट पे क्लिक करेंगे तो वो नोट ऐड हो जाना चाहिए। सो हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें एक नया नोट सर्विस को क्रिएट करना पड़ेगा जो कि हमारी हेल्प करेगा नोट को यहाँ पे सेंड करने में। पहले तो मैं यहाँ से ये प्रिंट हटा देता हूँ, इसे हम सेव कर लेते हैं। अब बात आती है क्रिएट नोट की। सो अब क्रिएट नोट में क्या है, रिटर्न करना आप पे डिपेंड करता हूँ। मैं यहाँ पे कुछ रिटर्न नहीं करना चाहता हूँ, मेरे पास है सिंपल क्रिएट नोट, जहाँ पर मैं एक चीज़ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ जो कि आप स्ट्रिंग में सेंड कर दे, क्या नोट का टेक्स्ट होगा, प्रोसेस एसिंक्रोनस होना चाहिए। यहाँ पर हम ट्राई कर रहे हैं, सो ट्राई एंड हो गया कैच। कैच का काम सिंपल है, जो भी मेरा यहाँ पे कैच का कोड था मैं सिंपली यहाँ से कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ, बस हम रिप्लेस कर देते हैं एरर कि एरर इन सर्टिंग योर नोट्स। अब ट्राई का जो मेरा पार्ट है यहाँ हम कैसे करेंगे, सो मेरा क्या था, var response is equal to do dot get, इसे हम कॉपी करके पेस्ट करते हैं, बट ये गेट की जगह हो जाएगा पोस्ट। पोस्ट डालते ही जो मेरा पाथ है, ऑल्दो वो बेस यूआरएल ही रहेगा, बट अब यहाँ पे हमें कुछ कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड करनी पड़ेंगी। सबसे पहले हमें यहाँ पे आम डालना पड़ेगा ऑप्शंस। ओके, सो बेस यूआरएल के बाद कॉमा के साथ हमें यहाँ पे चाहिए ऑप्शंस, और ये जो मेरे ऑप्शंस होंगे यहाँ पर हम डालेंगे अलग अलग टाइप के हेडर्स। सो ऑप्शंस के अंदर आता है हेडर्स। चलिए, सो ये हो गया मेरे ऑप्शंस जो कि आएंगे O P T I O N S option से, जिसके अंदर होंगे हेडर्स। और ये जो हेडर होगा, एक ही हमें हेडर चाहिए, जैसे मैंने पहले बताया था, कंटेंट डैश टाइप, ये हो गया एप्लीकेशन स्लैश जेसन। हम सेव कर लेते हैं। हेडर के अलावा जो एक और चीज़ हमें यहाँ पे चाहिए वो चाहिए बॉडी, क्योंकि हम यहाँ पे डेटा सेंड कर रहे हैं अपने बॉडी में। सो ऑप्शंस के बाद, ऑप्शंस के पहले मैं यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ बॉडी, सॉरी यहाँ पर ये होगा डेटा, डेटा जो है वो होगा जेसन एनकोड, और एनकोड करें हम एक सिंपल ऑब्जेक्ट को, जहाँ पर मेरा की होगा स्मॉल एन से नोट, और वैल्यू होगी वो नोट जो कि हम फेच कर रहे हैं। सो ये हो गया मेरा सिंपल सा बॉडी रिस्पॉन्स डॉट पोस्ट का। अब यहाँ पे पॉइंट आता है कि हम जब आप रिक्वेस्ट करोगे तो फिर उसके रिस्पॉन्स को क्या हम डिकोड करें या फिर डिकोड ना करें। मैं सिंपली यहाँ पे um, बस रिस्पॉन्स के वेट नहीं कर रहा हूँ, मैं यूज़ कर रहा हूँ अवेट dio dot post, और ये हो गया यहाँ पे आ जाएगा। इसे एक्चुअली अब सेव करते हैं और सेव करते वापस आते हैं ऐड नोट में, और यहाँ पर मैं ये बोल रहा हूँ कि जब भी कोई ऑन प्रेस करेगा हम चेक करेंगे कि if note dot is empty, basically is not empty, not is empty. अगर नोट एम्प्टी नहीं है तो हम यूज़ करेंगे note controller is equal to note controller, यानी कि बेसिकली एक ऑब्जेक्ट जो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे कंट्रोलर डॉट क्रिएट नोट, जहाँ पर हम इस नोट को सेंड कर देंगे। अब पॉइंट ये है कि ये क्या बोल रहा है कि डॉट जब स्ट्रिंग नॉट एम्प्टी मुझे ये बताएगा, बट मुझे पहले ये चेक करना है कि स्ट्रिंग नल भी है कि नहीं। So if note is not equal to null, okay, and if note is not empty, okay, it's still an issue. So हम यहाँ पर एक कोलन डालेंगे और यहाँ पर अगेन ये बोल रहा है कि, कि हम वहाँ पर नॉट एम्प्टी एक्सेप्ट कर रहे हैं, सो हम यहाँ पर भी एक एक्सक्लेमेशन मार्क डाल देंगे। मैं इसे अगर सेव करूँ और लेट्स से हम बैक करते हैं, वापस आते हैं इस पर प्लस करके, और मैं यहाँ पे ये बोलता हूँ Created using Flutter app. Add note पे मैं क्लिक करता हूँ और मुझे यहाँ पर अगेन एक एरर आ रहा है। एरर क्या है, लेट्स सी। ओके, हमें स्टेटस एरर मिल रहा है थ्री नॉट वन, जो कि है रीडायरेक्ट एरर, जो कि ये बोल रहा है कि um, और ये डीओ के साथ एक इशू है। ये बेसिकली ये बोल रहा है कि सर्वर ने रीडायरेक्ट कर दिया कहीं और, ऑल्दो हम जानते हैं कि मेरा सर्वर जो है ऐसा कुछ नहीं कर रहा है। सो यहाँ पर हम एक काम करते हैं, हम कॉपी कर लेते हैं, हम एक्चुअली बेस यूआरएल की जगह अपना कोड डाल देते हैं, स्टैटिक यूआरएल डालते हैं, तो H T T P colon double slash ten point zero point two point two slash notes underscore A P I, और कई बार एक स्लैश डालने पे काम हो जाता है। सो इसे हम सेव करते हैं, हम वापस ऐड नोट पे क्लिक करते हैं। अब तक हम यहाँ पे कुछ नहीं बताया जा रहा, बट अगर मैं यहाँ पे बैक आऊँ, इसे हम सेव करें तो ये मुझे यहाँ पे ग्रैब कर लेगा, यानी कि ठीक है मेरा ये काम कर रहा है। और मेन डॉट आर्ट में अब हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ पे ये बोलना होगा अपने um, इस फ्लोटिंग एक्शन बटन को कि जब भी आपका ये पुश कंप्लीट हो जाए, यानी कि डॉट व्हेन कंप्लीटेड, यानी कि जब आप वहाँ से वापस आओ तो आप सिंपली यहाँ पे एक बार सेट स्टेट को कॉल कर दो। सो, ये हो गया आपका सेट स्टेट। तो ऐसे क्या होगा कि अब लेट्स से मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे लेट्स से मैं डाल देता हूँ न्यू रैंडम नोट, और अब मैं ऐड नोट पे क्लिक करूँगा। एक तो मुझे एक और काम करनी है, ऐड नोट में मुझे ये बोलना है कि जब आप ऑन प्रेस करो और ये क्रिएट हो जाए, सो मुझे यहाँ पर हम navigator dot of context dot pop, यानी कि पॉप भी करना है। अभी आपके पड़ेंगे, मैं यही चाहता हूँ अगर आप ऐड नोट कर रहे हैं तो मैं पॉप करके वापस चला जाऊँ और फेच करके यहाँ पे दिखा दूँ कि न्यू रैंडम नोट। और इसी तरह जिस तरह मेरे पास क्रिएट नोट है, मेरे पास एक और पार्ट होगा, वो होगा डिलीट नोट, जहाँ पर हम यूज़ करेंगे, एक्चुअली हमें इंटीजर आईडी यहाँ पे ग्रैब करनी है, प्रोसेस एसिंक्रोनस होगा। और अगेन हम क्या करेंगे, हम सिंपली जो भी हमें आईडी दी जा रही है उसे यूज़ करके हम एक डिलीट रिक्वेस्ट करेंगे ताकि हम वहाँ पे डिलीट कर पाएँ। सो मैं अगेन इसी ट्राई एंड कैच ब्लॉक को मैं यहाँ पर भी कॉपी करता हूँ, यहाँ पर हम करते हैं पेस्ट और यहाँ पर error deleting your note. Okay, JSON encode में नोट की जगह मुझे यहाँ पे भेजना पड़ेगा आईडी, सो ये हो गया आईडी, और जो मेरा हेडर से again application slash JSON, great, उसके लिए यहाँ पे कोई इशू नहीं है। और वेल, बस ये हो गया सिंपल सा। सो अब मैं इसे अब यहाँ पर सेव करते हैं और सेव करने के बाद हम चलते हैं मेन डॉट डॉट में और हमें यहाँ पे बस इतना बोलना है कि ये जो मेरा डिलीट बटन है इस पर जब भी कोई क्लिक करेगा सो हम यूज़ करेंगे note controller dot delete note, जहाँ पर हमें भेजनी है आईडी और वो आईडी आएगी डेटा के आईडी से। इसे हम करते हैं यहाँ पर अब सेव। सेव करके लेट्स से हम डिलीट पे क्लिक करते हैं, यहाँ तो कुछ नहीं हो रहा है, रिफ्रेश करते हैं, अब देखते हैं क्या होता है, कुछ नहीं हो रहा है, यानी कि डिलीट करने का जो प्रोसेस है वो एरर है। ये बोल रहा है type null is not a sub type of string of function result. Okay, कुछ तो यहाँ पर इशू है। हम डेटा से आईडी भेज रहे हैं जो कि आई थिंक इंटीजर टाइप का है, और जब भी हम यहाँ पर इसे एनकोड, ओके सॉरी, हम यहाँ पे नोट भेज रहे हैं, यहाँ पर हमें आईडी भेजनी है। अब अगर मैं डिलीट करूँ कि अभी भी कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि हमें पोस्ट नहीं डिलीट करना है, जो पाथ है वो वेल सेम रहेगा। वापस सेव करते हैं, डिलीट पे क्लिक करते हैं। आई थिंक अभी भी कुछ नहीं हो रहा है। ओके, इशू ये है कि जो मेरा आईडी है यहाँ पर एक स्ट्रिंग है और जब मैं यहाँ पर भेज रहा हूँ और यहाँ पर हम एक इंटीजर एक्सपेक्ट करें, इसलिए मुझे इशू मिल रहा है, मुझे कर देना है एक स्ट्रिंग आईडी। अब मैं अगर सेव करूँ, डिलीट पे क्लिक करूँ, सो ये डिलीट हो जाना चाहिए। अगर वापस सेव करूँ, रिफ्रेश करने पर ये काम कर रहा है। तो मुझे यहाँ पे क्या करना है, मुझे ये बोलना है कि डॉट व्हेन कंप्लीट, या फिर हम इसे एक एसिंक्रोनस ऑपरेशन बना सकते हैं। ये हो गया अवेट, और ये होने के बाद हमें क्या करना है, हमें वापस से रीबिल्ड करना होगा ताकि ये काम सही से हो जाए। यानी कि अब मैं अगर सेव करूँ, क्लिक करूँ इस पर, तो आप देख सकते हैं कि ये यहाँ से हट चुका है। तो यहाँ पर हमने क्रिएट कर लिया, रीड कर दिया और डिलीट कर दिया। एक बार और चेक करते हैं, मैं यहाँ पे क्रिएट करता हूँ न्यू नोट, ऐड करते हैं, मुझे न्यू नोट दिख रहा है। मैंने ये जिस जिस टाइम मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसी टाइम पे हम इसे डल रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे डिलीट करूँ तो आप देख सकते हैं कि ये डिलीट हो जा रहा है। अब इसके अलावा एक और चीज़ चाहता हूँ मैं यहाँ पे, जैसे कि अगर ये कोई बहुत ही लंबा सा नोट्स होगा तो आपको वो यहाँ पे दिख नहीं पाएगा। तो मैं ये चाहता हूँ कि जब भी कोई इस पर क्लिक करे तो हम क्या करें, हम टोटल नोट्स जो भी बड़ा लंबा सा हमारा नोट्स है वो हम लोगों को दिखाएं। सो लिस्ट टाइल में मेरी एक प्रॉपर्टी होगी ऑन टैप। तो जब भी आप ऑन टैप करोगे, मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ शो डायलॉग। सो डायलॉग में मेरा कॉन्टेक्स्ट हो गया जिसको मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे बिल्ड करने के लिए एक अलर्ट डायलॉग। अलर्ट डायलॉग में मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैं सिंपली जितना भी मेरा टेक्स्ट है यानी कि जितना भी डेटा होगा वो मैं यहाँ पे दिखा दूंगा। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मुझे अपने अलर्ट डायलॉग को सेट करना पड़ेगा कि ये स्क्रॉलेबल है ताकि लंबा चौड़ा कंटेंट भी हमें यहाँ पे दिखे। इसके अंदर होगा कंटेंट जो कि होगा एक सिंपल सा टेक्स्ट विजिट, और यह टेक्स्ट कहाँ से आएगा, यह टेक्स्ट आएगा डेटा के नोट से। ओके, और यहाँ पे हम यहाँ पे कुछ स्टाइलिंग भी दे देते हैं, थोड़ा लंबा फॉन्ट साइज ताकि लोग इसे आसानी से पढ़ सके। तो इसे मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करती होगी स्टाइलिंग, इसमें क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं कि note sent using Insomnia and updated using Insomnia inserted using P H P my admin. Basically होगा कि अब मैं अगर यहाँ पर लेट्स से मैं कुछ लंबा चौड़ा यहाँ पे डेटा सिंपली कॉपी कर लेता हूँ। ओके, इसे हम यहाँ पे जाके पेस्ट कर देते हैं और मैं ऐड नोट पे क्लिक कर देता हूँ। आप देख सकते हैं ये लंबा सा ऐड हो गया। जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो मुझे यहाँ पे जितना भी कंटेंट है मेरे नोट का वो दिख जाएगा। जब मैं डिलीट पे क्लिक करूँगा तो ये डिलीट हो जाएगा। अब एक लास्ट पार्ट बढ़ता है कि हम यूज़र को ये कैसे दें, हम यूज़र को ऐड करने के फंक्शनलिटी, एडिट करने के फंक्शनैलिटी कैसे दें। काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट है। यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, जो मेरा नोट एडिटर है बाय डिफ़ॉल्ट, यहीं पर हम यूज़र को ऑप्शन दे देंगे नोट को एडिट करने का। वो हम कैसे करेंगे, तो जैसे यहाँ पे ऑन टैप करने पे हम पूरा डेटा दिखा रहे हैं, मैं यहाँ पे ये बता रहा हूँ कि ऑन लॉन्ग प्रेस, यानी कि जब भी कोई थोड़ी देर तक प्रेस करेगा तो हम यहाँ पे अपडेट करने का बता रहे हैं, बट अपडेट हम ऐसे नहीं करेंगे। मुझे यहाँ पर ऐड नोट में जाना है और यहाँ पर जो मेरा नोट एडिटर है यहाँ पर मुझे कुछ चीज़ें यहाँ पे सेट करनी पड़ेगी। क्या मुझे यहाँ पे तीन टाइप के वेरिएबल चाहिए। एक तो बुलियन जो कि ये बताएगा कि हम एडिट करना कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं हम, ये इसलिए ताकि अगर कोई ऐड करने के लिए ओपन करे तो हम एडिट करने की फंक्शनैलिटी यहाँ पे ना दिखाएं। दूसरा एक स्ट्रिंग जो कि होगी आईडी, तीसरा स्ट्रिंग जो कि होगा नोट। सो कौन सी आईडी को एडिट कर रहे हैं और नोट यानी कि जो एग्जिस्टिंग नोट है वो क्या है। और ऐसा करने के बाद मुझे क्या होगा, हमें यहाँ पर कंस्ट्रक्टर के थ्रू ये तीनों डेटा को एक्सपेक्ट करना होगा, एक्सेप्ट करना होगा। सो ये मैं यहाँ पे डाल देता हूँ this dot edit note and ID. So अगर मैं यहाँ पे सेव करूँ, ये कुछ तो इशू है, ये ये बता रहा है कि ये बोल रहा है कि ये जो वैल्यू है can't have a value of null अपने टाइप के कारण। तो ये मैं क्वेश्चन मार्क डाल देता हूँ। मैं ये बोल रहा हूँ कि नहीं, क्योंकि हम इसे इनिशियलाइज नहीं कर सकते हैं, तो ये नल हो सकता है। अब यहाँ पे मुझे चाहिए एक टेक्स्ट एडिटिंग कंट्रोलर, क्यों? ताकि हम कंट्रोलर को यूज़ करके टेक्स्ट को सेट कर सकें। सो ये हो गया मेरा टेक्स्ट एडिटिंग कंट्रोलर, जैसा कि आप देख सकते हैं। और सिंस मेरे पास एक कंट्रोलर भी है, मुझे डिस्पोज करना होगा इसे, डिस तो मेरा हो गया वॉइड डिस्पोज कर कंट्रोलर डॉट डिस्पोज, जिससे क्या होगा, मेमोरी लीक प्रिवेंट होगा। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, जो मेरा टेक्स्ट फील्ड है इसे मुझे बताना है कि जो मेरा टेक्स्ट फील्ड का कंट्रोलर है वो ये पर्टिकुलर कंट्रोलर है। तो टेक्स्ट फील्ड के अंदर हम सेट कर देते हैं, um, ओके, ये हो गया मेरा कंट्रोलर। और विजिट बिल्ड करने के बाद मैं सिंपली ये चेक कर रहा हूँ कि अगर विजिट जो है वो एडिट करने वाला है, यानी कि अगर विजिट जो एडिट की जो प्रॉपर्टी है वो ट्रू है, ओके, तो हम क्या करेंगे, okay, कुछ तो इशू है यहाँ पे, हाँ वो हम सेट कर लेते हैं। तो अगर ये ट्रू है तो हम क्या करेंगे, जो मेरा कंट्रोलर का टेक्स्ट है उसे हम सेट कर देंगे इस नोट से, और इसके अलावा जो मेरा नोट है वो भी हो जाएगा मेरे इस नोट से। यहाँ पर मैं एक और चीज़ कर रहा हूँ, वो है ओल्ड नोट। तो अगर आप, आप बिना कुछ भी एडिट किए चेक करना चाहते हैं तो मैं अपडेट नहीं करूँगा। इसको मुझे दो वेरिएबल चाहिए, एक तो एडिटेड और दूसरा है string old note. So edited जो वेरिएबल है ये बताता है कि आपने एडिट किया है कि नहीं, और जो ओल्ड नोट वेरिएबल है ये ये बताता है कि पुराना नोट क्या है। ये बाय डिफ़ॉल्ट एम्प्टी रहेगा। Okay, so old note is equal to empty. और जैसे मैं यहाँ पे विजिट नोट सेट कर रहा हूँ, मैं बाय डिफ़ॉल्ट नोट सेट कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे ओल्ड नोट भी सेट कर दूंगा कि ओल्ड नोट की वैल्यू क्या है। और यहाँ पर प्लस नल सेफ्टी बचने के लिए हमें यहाँ पर डालना है एक्सक्लेमेशन। ओके, अब हम इसे यहाँ पर सेव कर लेते हैं। सो, अब क्या होगा, जब भी आप किसी एक नोट पे लॉन्ग प्रेस करोगे सो ये उस पेज को खोल देगा और उस पेज में हमें जो एग्जिस्टिंग नोट है वो दिखा देगा। और उसके बाद हम चेक कर सकते हैं कि अगर लोगों ने कुछ भी एडिट किया है सो हम क्या करें, हम नया जो नोट है वो दिखाएं। इसे मैं यहाँ पे सेव करता हूँ। सेव करने के साथ आप यहाँ पर एक और चीज़ ध्यान दें कि मैं यहाँ पे इसे as a place parameter use कर रहा हूँ, जिसका मतलब ये है कि ये मैंडेटरी नहीं है।
सो, अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम वापस चलते हैं अपने फ्लोटिंग एक्शन बटन के पास, जहाँ पर मेरे ये पूरा कोड ऑलरेडी रिसाइड कर रहा है। इसे मैं यहाँ पर से कॉपी कर लेता हूँ नोट एडिटर में जाने का कोड, और ऑन लॉन्ग प्रेस में हम इसे यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। फ़र्क बस ये है कि नोट एडिटर में अब मैं कुछ कुछ चीज़ें भेजूंगा, जैसे कि जो एडिट है वो हो जाएगा ट्रू, हाँ हम इसे एडिट करना चाहते हैं। जो आईडी है वो हो जाएगी डेटा से, आईडी को हम ग्रैब कर लेते हैं, और जो नोट है वो हो जाएगा डेटा से मेरा नोट। सेव करते हैं, लॉन्ग प्रेस करते हुए मैं इस पर अब आप देख सकते हैं कि नोट सेंट यूजिंग इंसोम्निया करके यहाँ पे खुल गया। अब यहाँ पे सब कुछ ठीक है, मैं आप एडिट वगैरह कर रहा हूँ। लास्ट चीज़ जो मुझे यहाँ पे देखनी है वो ये है, अगर लोगों ने एडिट किया हो तो हम अपडेट कॉल करेंगे, अगर लोगों ने एडिट नहीं किया हो तो हम सिंपली क्या करेंगे, हम क्रिएट यूज़ करेंगे। सो ऑन प्रेस में ये बोल रहा हूँ कि अगर जो एग्जिस्टिंग नोट है, एग्जिस्टिंग नोट कभी भी नल और एम्प्टी नहीं होना चाहिए। आप अगर आपको एक नोट को नल एंड वाइड करना है तो आप उसे डिलीट करो। ओके, अब सबसे पहले तो मैं नोट्स कंट्रोलर को अपने ऊपर कर लेता हूँ। ओके, अगर नोट नल नहीं हो और एम्प्टी नहीं हो तो मुझे यहाँ पे चेक करना है कि इफ विजिट, यानी कि विजिट में जो एडिट की प्रॉपर्टी थी अगर वो एग्जिस्ट करती है, यानी कि अगर एडिट ट्रू है, यानी कि हम ट्रू यानी कि हम एडिट किए हैं, तो हमें ये चेक क्लिक करना पड़ेगा कि नोट डॉट कंपेयर टू, और कंपेयर करना है मुझे इस चीज़ को ओल्ड नोट से, और अगर ये वैल्यू आती है ज़ीरो, इसका मतलब ये है कि आपने यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं किया, तो मुझे यहाँ पे कुछ नहीं करना है। एल्स अगर ज़ीरो नहीं आती है यानी कि आपने चेंज किया है, सो हमें यहाँ पे कुछ तो करना है। सो यहाँ पर सिंपल है, compare to is not equal to zero मैं कर देता हूँ सिंपली, एल्स पार्ट को हम हटा देते हैं। सो अगर नॉट ज़ीरो यानी कि चेंज है, सो मुझे यहाँ पे अब कॉल करना होगा कंट्रोलर डॉट अपडेट को, जो कि ऑब्वियसली हमने बनाया नहीं है, वो हम कर लेंगे। यहाँ पर ये अगेन मुझे एरर दे रहा है नल सेफ्टी के कारण। और अगर विजिट एडिट नहीं है, यानी कि मैंने एक नोट को क्रिएट किया, तो मेरा ये जो दो लाइन का कोड है ये मेरा यहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा। इसे हम कर देते हैं सेव। अब मुझे जाना है अपने नोट्स कंट्रोलर में, और यहाँ पर जिस तरह मेरे पास गेट नोट है, क्रिएट नोट है, डिलीट नोट है, मुझे अब चाहिए एक अपडेट नोट। सिंपल है, जिस तरह मेरा ये क्रिएट नोट है, मैं यहाँ पे इसे पूरी तरह से कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके हम इसे यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। क्रिएट की जगह इसका नाम हो जाएगा अपडेट नोट। पर बस ये है कि यहाँ पे स्ट्रिंग नोट के साथ मुझे चाहिए एक और स्ट्रिंग जो कि होगी आईडी, क्योंकि हमें आईडी पता होना चाहिए अपडेट करने के लिए। और यहाँ पर ये आईडी के साथ मैं यहाँ पे do post की जगह मैं करूँगा dio dot put, path मुझे नहीं चाहिए। ये हो गया मेरा एपीआई, सॉरी ये हो गया मेरा पाथ। यहाँ पर नोट के साथ मुझे चाहिए आईडी भी, तो जो आईडी मुझे मिल रही है मैं उसे सेंड कर दूंगा, जो नोट मुझे मिल रहा है वो मैं उस नोट को सेंड कर दूंगा। यहाँ पर मेरा जो भी हेडर है वो भी करेक्ट है, और कोई एरर होगा तो हम बोल दूंगा एरर इंसर्टिंग नहीं अपडेटिंग योर नोट्स, और यहाँ भी होना चाहिए डिलीटिंग। ओके, ये सही है।
सो बस ये हो गया मेरा सिंपल सा अपडेट नोट का कोड। यहाँ पर हम बाकी जाके आप कॉल कर लेंगे अपने कंट्रोलर डॉट अपडेट नोट। यहाँ पर मैं आईडी और नोट मुझे भेजना है, आईडी मुझे मिल जाएगी विजिट डॉट आईडी से, और ये आ, मैं मुझे बता देना है कि ये नॉट ये नल नहीं है, और नोट मुझे मिल जाएगा जो एग्जिस्टिंग नोट है उससे, और मुझे ये भी बोलना है कि नहीं ये नल नहीं है। इसे हम सेव कर देते हैं। अब हम इसे रीस्टार्ट करते हैं और एक फाइनली बार अपडेट करके देखते हैं। ओके सो ओके पहले हम क्रिएट करते हैं। ओके हम यहाँ पे नल इशू मिलेगा क्योंकि जो बुलियन है, हम जब ऐड की बात करें तो हम आप बुलियन इस एडिट पार्ट को नहीं भेज रहे, तो हमें यहाँ पे ये चेक करना पड़ेगा कि if visit dot edit is not equal to null, यानी कि ये नल नहीं है, एंड विजिट डॉट एडिट जो वैल्यू है वो ट्रू है, तो जाके ये काम करेगा। अब मैं सेव करूँ तो मैं ऐड नोट मिल रहा है। वेल तो मैं प्लस पे क्लिक करता हूँ, add note, let's say new note using Flutter, या flutter की स्पेलिंग गलत तो चलेगा, ऐड पे क्लिक करते हैं एंड आई थिंक कि अभी ये ऐड हो जाना चाहिए। और सेम मिस्टेक एक्चुअली हमने यहाँ भी की है, सो इस पार्ट को भी हम रिप्लेस करते हैं और अब हम वहाँ पे वापस से क्लिक करते हैं। चलो जल्दी से new note using Flutter, add पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर मैं दिख रहा है न्यू नोट यूजिंग flutter, और एक्चुअली अपडेट वाले पार्ट के पास भी मैं ये वाला कोड डाल देता हूँ। सो सेव करते हैं। अब मुझे इसे अपडेट करना है, मैं इस पर लॉन्ग प्रेस करूँगा, सेम नोट खुल गया। मैं बोल रहा हूँ कि flutter होना चाहिए, कुछ और नहीं। और अ न्यू नोट को मैं यहाँ पे एडिट करके बोल देता हूँ a new let's say updated note using Flutter. Add note पे वापस क्लिक करता हूँ, बैक करता हूँ, आप देख सकते हैं कि ये जो नोट था वो भी यहाँ पे अपडेट हो चुका है। इसे मैं वापस से लेट्स से मैं लॉन्ग प्रेस करता हूँ और हम यहाँ पे कुछ रैंडम टेक्स्ट को क्रिएट सेलेक्ट करते हैं। इससे हम वापस जाके यहाँ पे ऐसे हम पेस्ट कर देते हैं, ऐड पे क्लिक करते हैं। सो ये हो गया। इस चीज़ को आप बेटर भी बना सकते हो, जैसे कि ये ऐड नोट वाला पार्ट है, कई बार लोग बोलेंगे अरे ये ऐड नोट नहीं अपडेट नोट क्यों नहीं दिखा रहे। सिंपल चीज़ है, आप खुद से भी सेट कर सकते हैं। फिलहाल बात बस इतनी है कि हमने यहाँ पे यूज़ किया है flutter एंड PHP को, हमने बनाई है फुल फ्लेजेड रनिंग एप्लीकेशन जो कि एक Notes app है, जहाँ पर आप सिंपली अपने नोट सेट कर सकते हैं, आप नोट्स को क्रिएट कर सकते हैं और उसे कितने भी नोट्स उसे आप रीड कर सकते हैं, उसे अपडेट कर सकते हैं, और जब काम हो जाए तो किसी नोट को डिलीट भी कर सकते हैं। सो फिलहाल आज की इस Video में बस इतना ही, जहाँ पर हमने इतने लंबे ट्यूटोरियल में कंप्लीट किया एक full stack project. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट Video में, जहाँ पर हम ऐसे ही full stack projects को कंप्लीट करेंगे।